नमस्ते मैं हूँ देद डिश्टी कॉन प्रडक्शन से और आपका मुजिक इंस्ट्रक्टर आज हम बात करने वाले हैं होम स्टूडियो सेटप के बारे में होम स्टूडियो सेटप में सबसे इंपॉर्टन चीज़ क्या है आईए देखते हैं यह है टेबल, म्यूजिक टेबल आपने ऐसा बहुत अल्रीड देखा होगा यह जो साइट पे मैंने शेल्फ बनाई है इसके उपर आएंगे मेरे मॉनिटर्स, स्पीकर्स और यह जो जगह है इसके उपर आ सकती है आपकी स्क्रीन और बीच में जो गैप है उसके अंदर आपक एक स्क्रीन के लिए शेल्फ और यह बड़ी स्क्रीन के लिए अगर आपको ज़रूरत है तो मैंने यहाँ पर एक स्पेशल जगह छोड़ी है फ्रेम लगा कर तो आईए देखते हैं आगे हम क्या करने वाले हैं सबसे पहले जो इंपोर्टन चीज़ होगी एक स्टूडियो में वो क्या है डिजिटल आउडियो वर्क स्टेशन यानि आपका कम्प्यूटर तो हम क्या करने वाले हैं मैं यहाँ पर रखता हूँ एक मैक बुक और एक विंडोस का लैप्टॉप अब यहाँ पर मैंने क्या किया है यहाँ मैं शो कर रहा हूँ विंडोस में एफल स्टूडियो कर रखा है और जो मैक है उसके अंदर मैंने लॉजिक पर खोल रखा है आपको सिरफ यह बताने के लिए कि कोई भी डिजिल आडियो वर्क स्टेशन दूसरे से बेटर नहीं हो यूज़ कर सकते हैं मैक के अंदर क्यूबेस अबल्टन लॉजिक एफल सब चलता है विंडोस के अंदर सिर्फ लॉजिक नहीं चलेगा बाकी सारे सौफटर एक्जैटली सेम स्टाइल में चलते हैं सो हम इस सेटप में एक्जैंपल लेने वाले हैं मैक का और सबसे इंपॉर्टन चीज हमें क्या चाहिए होगी इसके साथ चलने वाले स्पीकर्स तो आईए देखते हैं यहाँ पर जो एक्जैंपल में सबसे पहले ले रहा हूँ वो है रॉकेट 8 के के आठ इंची मॉनिटर्स हैं बूमी है इसके कॉंपिटिशन में यामाहा एचेस 8 भी चल रहा है मुझे प्रोडक्शन में यह काफी पसंद है और बहुत सारे स्टूइन्स को मैं रेकमेंड भ इसके बाद जो हमारे पास दूसरी ऑप्शन है वो है JBL LSR 305 5 इंची इसके इलावा कोई भी 4 इंची आपके रूम के उपर डिपेंड करता है आपका रूम कितना है बड़ा है छोटा है क्या चीज़ है उसके हिसाब से आप 4 इंची मॉनिटर 5 इंची मॉनिटर या 8 इंची सबसे पहले है M-Audio का M-Track छोटा सा है USB से चलता है कोई external power की जरूरत नहीं है यह देखिए पास से M-Audio M-Track 2 in 2 out बेसिक है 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 11-12000 में आ जाता है आपके recording की और MIDI input की latency कम करता है यह है मेरी balance cables आप देख सकते हैं इसके दो हिस्से हैं एक हिस्सा जाएगा यहाँ आप यह left वाले में इसे balanced यह देखिए यह डाल दिया इसका दूसरा हिस्सा जो है जो balanced का वो जाएगा मेरे monitor में अब मैं दगाऊंगा monitor में मैं आपको पीछे करके दिखाता हूं और यह रहा यहाँ लिखा है balanced जिनके पास rocket है वो पीछे देख सकते हैं यह आपर balanced ही लिखा होग डाल दिया that's it इसके साथ यह connect हो गया है simple यह दूसरी balance cable इसके साथ मैं connect करूँगा अपना audio interface का एक हिस्सा और दूसरा दूसरे monitor में M audio है बहुत popular है M track 2 in 2 out अगर आपने सिरफ 2 speakers का लगाने हैं लेकिन अगर आप चाहते हैं मेरी तरह 4 reference लेना तो फिर आप prefer कर सकते हैं यह दूसरे वाला इसमें है 4 in 4 out यह है task cam का आप size का difference ही देखिए कितना जादा है यह मैं पास से दिखाता हूं इसमें है 4 mic preamps और अगर पीछे देखेंगे तो आप 4 monitors connect कर सकते हैं वही balance cable के साथ इसे external power की जरूरत है दो इसमें headphones भी लगते हैं तो बहुत ही simple है बढ़िया है easy है USB यहाँ पर connect हो जाएगी यह रही USB cable इसके साथ हम connect करेंगे audio interface हमारे DAW के साथ तो यह पीछे लगाया मैं आपको दिखाता हूं एक done जो दूसरा हिस्सा है इसका USB वाला simply मैं अपने computer में लगा लूँगा अब हो सकता है आपको लगेगी आपकी screen छोटी है मुझे बड़ी screen चाहिए क्योंकि mixer और बहुत कुछ खुलता है तो मैं क्या करूँ मैं connect करूँगा एक बड़ी screen यह 29 inches है इसके साथ connect हो जाएगी किस HDMI port में जाएगी HDMI cable और यह दूसरा Thunderbolt जो मेरे MacBook पे जाएगा तो लीजे connect हो गया है जो screen पे चल रहा है आप बंद कर सकते हैं और सिरफ उसके उपर काम कर सकते हैं laptop सिरफ CPU की तरह ही use होगा अब हमें चाहिए एक microphone दो तरह के हैं dynamic भी है condenser भी है आपके कमरे पे room acoustics के हिसाब स mic selection होती है और यह है एक dynamic mic यह आप देख रहे हैं तीन पिन लगे हुए है क्योंकि इसमें XLR cable लगेगी यह है XLR cable male female आप connector देख रहे हैं इसका एक हिस्सा जाएगा मेरे mic में और दूसरा हिस्सा जाएगा मेरे sound card में किस तरह से यह रहा mic और यह मैंने कर दिया है connect यह रहा stand यह रहा mic और जो इसका दूसरा हिस्सा था वो जाएगा मेरे sound card में मैं match करूंगा pin to pin simply और यह गई मेरी input that's it यह मेरा condenser mic सेम तरीके से connect होगा लेकिन आपके audio interface पर होनी चाहिए 48 volt phantom power अब हम connect करेंगे recording के लिए एक headphone क्योंकि कानों में हम tempo लेंगे साथ साथ record करेंगे उसके लिए हमें headphones चाहिए interface में 6.5 या 6.3 mm jack लगता है लेकि normally होता है 3.5 तो यह connector लगेगा यह इसके साथ ही आता है बहुत सारे अच्छे headphones के साथ ही आता है नहीं है तो ले लीजिए 25 तीस रुपे का ज्यादा बड़ी चीज नहीं है यह connect हो गया यह फिलहाल सेनाइजर के हैं अब और भी बहुत सारी options यूज कर सकते है studio थोड़ा सेट हो गया है अब मुझे क्या चाहिए अब मुझे चाहिए एक midi board यह midi board है मैं यह वाला क्यों यहाँ पर यूज कर रहा हूँ क्योंकि इसका already मैंने unboxing वीडियो डाली हुई है impact GX49 Nectar Company की है बड़िया है 83-8400 में आ जाएगा उस हिसाब से अच्छी चीज है कीज काफी बड़ी है अगर मेरा budget और feel अलाओ करता है तो मैं और क्या add कर सकता हूँ यहाँ पर मैं add करने वाला हूँ एक monitor stand यह यहाँ पर मैंने रखा और यह आ गया है मेरा दूसरा reference monitor यह मैंने इदर रख दिया है ठीक है इदर भी add किया मैंने अब center में आ गया है दो 8 इंची और side में दोनों तरफ आ गये है मेरे 5 इंची laptop के लिए USB keyboard lights की मैंने off यहाँ पर लगाई है मैंने blue LED अच्छी environment create करने के लिए mobile से बना रहा हूँ video इसलिए quality थोड़ी कम है यह मैंने की light on और यह देखी क्या difference दिखता है better performance के लिए आप desktop भी use कर सकते हैं यह है मेरा handy recorder इसको मैं use करता हूँ यह है zoom h2n next इंटर्व्यूज में या फिर environmental sounds record करने में यह मैं बहुत लोगों को इसलिए recommend करता हूँ जिन लोगों के पास audio interface या mic खरिदने का budget नहीं है वो इस चीज़ को खरिद लीजिए बहुत ही high quality MP3 और wave यह record करता है अपनी अवाज record कीजिए SD card इसमें डलता है wave या MP3 format अपने DAW में ले जाईए और production और mixing कीजिए simple आपके projects और sound library के backup के लिए आपके पास होनी चाहिए एक portable hard disk अगर virus आ जाए या गलती से project delete हो जाए तो बाद में वो लोग पश्टाते हैं जिन्रोंने backup नहीं लिया होता इस खाली space में आप काम का समान रख सकते हैं दूसरा laptop रख सकते हैं और सजावट के लिए अपने table पे showpiece भी रख सकते हैं नाइस तो ये हो गया आपका home studio setup तैयार आप देख रहे हैं पीछे बड़ी screen लगाना चाहे तो लगा सकते हैं थोड़ी सजावट वगरा ज़रूरी है तो पीछे मैंने दिवार पे टैटूस गर लगाए हैं ये आप side से देख रहे हैं looking beautiful ये दो cabinet cooler master के i7 processor वाले हैं मैं Mac और Windows दोनों ही यूज़ करता हूँ अब बात करेंगे basic acoustics की इस room के corner में लगे हुए रूम की थोड़ी reverb कम करने के लिए acoustic panels आप खरीद भी सकते हैं खुद बना भी सकते हैं glass wool और wooden box यूज़ करके diffuser और absorber दोनों ही market में available हैं stay humble room की reverb कम करने के लिए आप carpet भी यूज़ कर सकते हैं और पड़े लगाना भी beneficial होगा अगर आपको instrument प्ले करते हैं उसके proper जगा होनी चाहिए जैसे यहाँ पर guitar रखी गई है अपने stand के उपर आप देख सकते हैं पेड काटने कुछ लोग आये थे मेरे गाउं में धूप बहुत है कहकर बैट गए उसी की चाहों में वह क्या बात है आपका home setup एक creative place है तो थोड़ी बहुत creativity होना ज़रूरी है यह मेरा official studio नहीं है यह home setup है इसलिए acoustically treat करने की जगा मैं यहाँ यह सब करना पसंद करता हूँ तो हमारा basic home setup तयार हो गया है जो भी beginners है वो यहाँ से देख सकते हैं कैसे कैसे क्या क्या चीज available होती है MIDI board, audio interface, computer, DAW, speakers क्या क्या चीज़ें आप यहाँ देख सकते हैं मैं आप सब का बहुत शुकर गुजार हूँ क्या आपने हमारे गाने तितली को इतना स्पोर्ट किया है लगातार मुझे messages और comments आते रहें जिन्नोंने नहीं देखा है वो भी जाईए लोगधुन पंजाबी YouTube चैनल पर like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए तो मिलते हैं अगले lecture में Taptakeli Dev from Drishtikon Productions signing out, Namaste!